Hello and welcome back in electro magno. दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपने अपने घर के लिए एक इन्वर्टर लेना है, बैटरी सेट लेना है, आपको नहीं पता कि कितने वीए का इन्वर्टर लेना है, कितने एएच की बैटरी लेनी है, तो आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है। फिर चाहे आप technical साइड के हो या ना हो, आपको electrical की कोई जानकारी हो या ना हो, आप इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो में मैं आपको एक कंप्लीट कैलकुलेशन करना सिखाऊंगा कि किस तरह से आपने वीए निकालना अपने इन्वर्टर के लिए, कि अपने घर के लिए आपने जो इन्वर्टर लेना है उसका वीए कितना होना चाहिए, कितनी वीए का रेटिंग, कितनी वीए रेटिंग का होना चाहिए आपका इन्वर्टर और कितनी एएच की आपकी बैटरी होनी चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने घर का लोड कैलकुलेट करना है। अगर आपको अपने घर का लोड कैलकुलेट करना है उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस आपने जितने भी आपके घर के जितने भी अप्लाइंसेज है, कि बल्ब हो, फ़ैन हो, ट्यूबलाइट्स हो, टीवी हो, जो जो आपने इन्वर्टर से चलाने हैं, जिनको आप चाह रहे हैं कि वो इन्वर्टर से चलाने जब आपका फेलियर ऑफ सप्लाई हो, तो उनकी आपने वोल्टेज कैलकुलेट करनी है। कितनी टोटल वोल्टेज आपने कैलकुलेट करनी है। वोल्टेज मीन्स आपने पूरे घर का लोड कैलकुलेट करना है वोट में, ठीक है। उसके लिए कुछ नहीं, मैं आपको एग्जांपल के तौर पे मैंने यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे कि मैंने यहाँ पे बल्ब लिया हुआ है, बल्ब मैंने तीन बल्ब लिए यहाँ पे और नाइन what के बल्ब लिए मैंने, तो टोटल हो गया three into nine twenty seven watt के मेरे बल्ब हो गए, जो मैंने एग्जांपल लिया यहाँ पे। आप अपने घर का ले लेना कैलकुलेट करने के लिए। अगर आपको नहीं पता कि आपके घर में जो अप्लाइंसेज है उनकी वोल्टेज कितनी कितनी है, तो आपने कुछ नहीं करना है, बस जितने जो आपके अप्लाइंसेज हैं जिनको आपने इन्वर्टर से चलाना है तो उनकी नेम प्लेट पे जाइए, वहाँ पे उस पे मेंशन रहता है कि आपने कितने कितने वॉट का वो है मैन्युफैक्चर जो किया हुआ है, जो अप्लाइंस है वो कितने वॉट का है, ठीक है, उस पर लिखा रहता है। अगर आपको लगता है कि वो मिट चुका है, नहीं दिख रहा है आपको कि कितने वॉट का है, तो आप कुछ नहीं कीजिए, आप इंटरनेट पे जाइए, उसी अप्लाइंसेस को वहाँ पे सर्च कीजिए, सेम जो कंपनी का है, और देखिए पता लग जाएगा आपको वहाँ से कि कितने वॉट का है, ठीक है। जब आपको ये पता लग जाएगा तो आप, जैसे कि मैंने यहाँ पे बल्ब लिए तीन और एलईडी ट्यूबलाइट लिए चार लिए और थर्टी सिक्स what के लिए, तो टोटल बन गया वन फोर्टी फोर what. और फ़ैन ले लिया मैंने, तीन फ़ैन ले लिए थर्टी एट what के, और ये बन गया आपका थ्री इंटू थर्टी एट हो गया वन वन फोर what. उस तरह से एक टीवी ले लिया मैंने, टीवी मैंने हंड्रेड what का ले लिया, ठीक है। आपका जो जो लोड होगा जिस हिसाब से वो आपने ले लेना है, तो हंड्रेड what ये हो गया। तो टोटल लोड जो मेरा हो गया है वो हो गया थ्री एटी फाइव what, ये हो गया वॉट में मेरा लोड। लेकिन दोस्तों हमें क्या है कि जैसे हम आ, हम इसमें क्या करते हैं, जो आपने टोटल लोड जो कैलकुलेट किया है वॉट में थ्री एटी फाइव जैसे मेरा यहाँ पे आया हुआ है, लेकिन इस पे आपने twenty five percent safety factor भी लेना है, क्योंकि हमारे घर में जो लोड होते हैं मैक्सिमम इंडक्टिव लोड होते हैं, जैसे कि फ़ैन हो गया या कुछ मोटर ऑपरेटेड लोड हो गया, तो उसमें क्या होता है, जैसे हम ऑन करते हैं किसी लोड को, वो स्टार्टिंग में ज़्यादा करंट ड्रॉ करता है, स्टार्टिंग में करंट ज़्यादा लेता है, यानी कि लोड ज़्यादा बढ़ जाता है आपका। जैसे आप अगर मान लो आपने सारे जितने भी आपका लोड है 385 का लोड है, आपने एक साथ उनको स्विच कर दिया, स्टार्टिंग में वो एकदम से ज़्यादा लोड लेंगे। ऐसा तो होगा नहीं कि आपने दोनों सभी अप्लाइंसेज को एक साथ ऑन कर दिया, लेकिन रेयर केस है, अगर हो सके मतलब कि आप किसी अप्लाइंसेज को, जैसे फ़ैन है वो स्टार्टिंग में हाई करंट लेगा, या आपके घर में कोई छोटी मोटर जैसी जिसको आप इन्वर्टर से चला रहे हो तो वो भी स्टार्टिंग में ज़्यादा करंट लेगी, तो वो ज़्यादा लोड लेगी। तो इस हिसाब से आपने सेफ्टी फैक्टर लेना है, 25% आपने सेफ्टी फैक्टर लेना है। तो आपने कुछ नहीं करना है, जो आपका लोड है कैलकुलेट किया हुआ वॉट में, उसको आपने 1.25 से मल्टीप्लाई करना है। तो आज गया मेरा यहाँ पे 482 वॉट, मेरा आ गया अप्रोक्सीमेट, इतना आ गया। तो ये आ गया मेरा वॉट में। लेकिन जो मुझे इन्वर्टर लेना है, इन्वर्टर की जो रेटिंग होती है दोस्तों होती है वीए में, ठीक है। लेकिन ये है वॉट में, वॉट और वीए में क्या डिफरेंस होता है हमें जानना होगा। ये एक्चुअली क्या होता है दोस्तों, जो हमारी पावर होती है, जो पावर होती है यानी कि जिसको हम वॉट में लेते हैं, इसी को हम कंज्यूम कर रहे हैं, जिसको हम लोड की रेटिंग भी हम वॉट में ले रहे हैं, है ना। तो क्या है कि एक्चुअली जो हम पावर, जो इन्वर्टर जो रेटेड होता है वो वीए में क्यों होता है, पहली बात तो ये है। इन्वर्टर को वीए में इसलिए रेट, उसकी मैन्युफैक्चरर क्या करता है, उसको उसकी रेटिंग वीए में इसलिए देता है क्योंकि उससे नहीं पता कि उस जो मैं ये इन्वर्टर बना रहा हूँ ये किसके घर में यूज होने वाला है और उस घर में कि कौन सा लोड, कौन कौन से लोड इसमें कनेक्ट होंगे और उन लोड का क्या क्या पावर फैक्टर है। जब उसको ये पता नहीं कि इसमें कौन कौन से लोड कनेक्ट होने वाले हैं जिनका पावर फैक्टर अलग अलग होगा, किस पावर फैक्टर के अप्लाइंसेज इसके साथ कनेक्ट होंगे, तो उसको नहीं पता, तो वो उसकी वोल्टेज कैलकुलेट कैसे कर देगा, वो वॉट में उसका लोड दे ही नहीं सकता, वो देगा वीए में। वीए है आपकी, जो वीए, वीए आपकी है अपरेंट पावर, वीए है आपकी अपरेंट पावर, जो आपकी टोटल पावर जो आपकी आ रही है। तो उस अपरेंट पावर में से जो आप कंज्यूम करते हैं, एक्चुअली जो बल्ब, फैन, ट्यूबलाइट्स वगैरह जो यूज़ करते हैं जिसके कारण हमें रोशनी मिलती है, वो उसको हम बोलते हैं ट्रू पावर, ट्रू पावर, या इसको हम एक्टिव पावर भी बोलते हैं, यूज़फुल पावर भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये इसको, इसकी जो रेटिंग होती है वो होती है वॉट में, जो हमने एक्चुअली में यूज़ की है इस अपरेंट पावर में से, जिसको वीए में लिया है। अपरेंट पावर को होता है रेटिंग किस में लेते हैं हम, वीए में। जो हमने इसमें से कंज्यूम की है, यानी कि जो अप्लाइंसेज ने कंज्यूम की है एक्चुअली जिसका हमें यूज़फुल वर्क मिला है, तो वो वॉट में होगी, और जो लॉसेज में जाएगी वो है रिएक्टिव पावर आपकी, ठीक है, वो है रिएक्टिव पावर, वी ए आर में उसको लेते हैं रिएक्टिव पावर। लेकिन यहाँ पे क्या है, तो वहाँ पे रोल आता है आपका पावर फैक्टर का। इसके ऊपर मैंने वीडियो पहले बना रखी है active reactive power, apparent power और पावर फैक्टर के ऊपर। अगर आपने नहीं देखी है तो आप देख लीजिए, वहाँ से आपको एक कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगी। मैं आपको सिंपल बस दो शब्दों में बोलना चाहूँगा कि जो आपकी जो आपका जो इन्वर्टर है वो है वी ए में, उसकी रेटिंग इसलिए दी जाती है क्योंकि मैन्युफैक्चरर को नहीं पता कि क्या पावर फैक्टर होने वाला है, जिस घर में ये जाने वाला है इन्वर्टर उनके घर में क्या पावर फैक्टर होगा अप्लाइंसेस का। तो उसने उसको अपरेंट पावर में उसकी रेटिंग दी, अपरेंट पावर में। फिर आगे जितना वो ट्रू पावर होती कंज्यूम होती रहेगी या कितने लॉसेज होंगे उसमें, यानी कि रिएक्टिव पावर कितनी होगी, तो वो डिपेंड करेगा फिर आगे उसके बेस पे। तो हम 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 क्या करेंगे, इसको वी ए में कन्वर्ट कर देंगे अपने लोड को, ठीक है। जो हमारा लोड यहाँ पे कैलकुलेट हुआ है 25% सेफ्टी फैक्टर के साथ, उसको हमने वी ए में कन्वर्ट करना है। तो वी ए में कन्वर्ट करने के लिए हमने हमने क्या करना है, मैंने आपको बताया इसमें पावर फैक्टर का रोल होता है। आपने क्या क्या करना है, जो आपका वॉट में लोड आया है two eighty five sorry four eighty two watt यहाँ पे जो आपका वॉट में आया है उसको अपने पावर फैक्टर से डिवाइड कर देना है। एवरेज घर का जो पावर फैक्टर वो पॉइंट एट रहता है, ठीक है। तो आप पॉइंट एट ही ले लीजिए क्योंकि यही रहता है मैक्सिमम, इसी के एवरेज में रहता है। तो पॉइंट एट से आप डिवाइड कर दीजिए, तो वहाँ से आपका वी ए में आपका लोड निकल जाएगा। तो जो ये आपका वॉट में लोड था वो वी ए में कन्वर्ट हो चुका है। हमने वी ए में इसलिए निकालना है ताकि हमें पता चले कि हमें कितने वी ए का इन्वर्टर लगाना है, ठीक है। तो ये आपका वी ए में निकल गया। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको बताया भी है, वॉट होता है जो कि आपकी ट्रू पावर जो आपने कंज्यूम करनी है अप्लाइंसेज द्वारा, वो होती है वोल्टेज, करंट और पावर फैक्टर का प्रोडक्ट होता है, ठीक है, सिंगल फेस में। तो यहाँ से आप वी ए निकाल सकते हैं, यानी कि वोल्ट इंटू करंट का प्रोडक्ट निकाल सकते हैं, जिसको हम वी ए में लेते हैं, यानी कि जो कि आपकी है, क्या है ये, कौन सी है, ये है आपकी अपरेंट पावर जो मैंने यहाँ पे आपको शो की है, अपरेंट पावर, और ये आपकी ट्रू पावर जो आपकी एक्चुअली में यूज़ हो रही है, divide by cos phi. Cos phi आपका पावर फैक्टर है, ठीक है। इसमें आपको ज़्यादा लफड़े में जाने की ज़रूरत नहीं, अगर आपको समझ नहीं आ रहा है आपने कुछ नहीं करना है, आपने बस जितना आपका वॉट आ रहा है उसको डिवाइड कर दिया पावर फैक्टर से, यानी कि आपने पॉइंट एट से उसको डिवाइड कर देना है, तो वहाँ से आपका वी आ जाएगा। जैसे छः सौ तीन वी ए आपका यहाँ पे आ गया है, ठीक है। अब आपका जो लोड है जो वॉट में आया था यहाँ पे, उसको आपने वी ए में कन्वर्ट कर लिया है, ठीक है। कुछ नहीं किया, उस वॉट को आपने पावर फैक्टर से डिवाइड किया, यानी कि पॉइंट एट हमने लेना, आपने भी पॉइंट एट ही लेना है, ठीक है। उसके बाद आपने अब क्या करना है, जब आपकी वी ए में आ गया है लोड, तो आपने अब इन्वर्टर की सिलेक्शन करनी है कि इन्वर्टर कौन सा हमने लेना, कितनी आ, कौन सा, तो आप आपकी मर्जी है कि कौन सा लेना है, यूपीएस टाइप का लेना है, सिंपल टाइप का लेना। मैं रिकमेंड करना चाहूँगा आप यूपीएस टाइप का लें, क्योंकि उसमें क्या होता है, जो चेंज ओवर प्रोसेस होता है, मान लो आपकी सप्लाई फेल होती है तो उसके बाद जो बैटरी पे एकदम से चेंज हो जाता है, चेंज ओवर हो जाता है, आपको पता भी नहीं चलता कि कब सप्लाई गई कि नहीं गई है, ठीक है। तो उसमें बेनिफिट ये रहता है कि अगर आपके कंप्यूटर्स वगैरह कनेक्टेड है उसके साथ, तो अगर वो ऑन है तो वो ऑफ नहीं होंगे, तो उसी टाइम वो बहुत फास्ट वो स्विचिंग होती है सप्लाई से, एसी सप्लाई से इन्वर्टर में।
तो यूपीएस टाइप का बेस्ट है। आ, बाकी आ, हमने अब सिलेक्शन करनी है कि किस रेटिंग का, कितने वीए का इन्वर्टर लगेगा इस लोड के लिए। तो उसके लिए सबसे पहले तो आपको एफिशिएंसी चेक करनी होगी। यहाँ पे थोड़ी लाइट पड़ रही है तो उसके लिए सॉरी, क्योंकि एक तो मेरी पहली वीडियो है वाइट बोर्ड पे और ऊपर से पे लाइटिंग का सेटअप इतना सही नहीं है, तो मैं इसको ठीक करने की कोशिश करूँगा, उसके लिए सो सॉरी। आप समझ जाना, I think आपको विजिबल होगा। तो आपने सबसे पहले तो आपको एफिशिएंसी पता होनी चाहिए इन्वर्टर की। क्या होता है कि इन्वर्टर में जो आप जितनी इनपुट दे रहे हैं ज़रूरी नहीं कि उतनी आउटपुट आपके निकले। आइडियल कोई भी चीज़ नहीं होती, इनपुट जितनी देंगे आउटपुट में कम ही निकलेगी, कुछ लॉसेज होंगे, तो वो एफिशिएंसी में बताता है। अगर 90% एफिशिएंसी है इसका मतलब 10% आपके लॉसेज हो रहे हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं 90% लेता हूँ इसकी एफिशिएंसी इन्वर्टर की। आप देख लेना कि कितनी एफिशिएंसी का आपने इन्वर्टर लेना है। एफिशिएंसी को चेक चेक करने के बाद ही आप पता लगा सकते हैं कि कितने वीए का आपका इन्वर्टर लगेगा इस लोड को कैरी करने के लिए। क्योंकि अब अगर आपने इसी रेटिंग का ले लिया इन्वर्टर 603 वीए का, का लोड आ रहा है, अगर इसी रेटिंग का आपने इन्वर्टर ले लिया और मान लो उसकी 90% एफिशिएंसी हो तो उसमें 10% लॉसेज भी होंगे, तो आउटपुट में आपकी जो 603 V A minus ten percent जो लॉस है वो आएगी उतनी, तो आपका जो एक्चुअली जो लोड है वो ज़्यादा होगा, लेकिन जो इन्वर्टर से निकलेगी पावर आउटपुट में वो कम होगी। तो ये भी नहीं होना चाहिए, हमें एक्चुअली उतना ही चाहिए जितना कि हमारा लोड है, उतना तो कम से कम हमें जितना हमारा मैक्सिमम टोटल कैलकुलेट करके लोड आया है वीए में उतनी रेटिंग तो होनी चाहिए इन्वर्टर की, मतलब आउटपुट में जो है इतनी पावर निकलनी चाहिए। तो हमने क्या करना है, 90% आपकी एफिशिएंसी मान लिया है, तो अगर मैंने सपोज की कि 90% उसकी एफिशिएंसी है तो मैंने क्या कर दिया, जो टोटल लोड है वीए में, टोटल लोड जो आपका वीए में इन्वर्टर का जो टोटल लोड है वीए में कितना है, वीए में टोटल लोड 603 वीए, ठीक है, 603 डिवाइड कर दिया एफिशिएंसी से, तो 603 आपका लोड है वीए में, जो यहाँ से निकाला मैंने, जो हमने निकाल दिया है पहले, देख सकते हैं आप, और पॉइंट नाइन से मैंने इसको डिवाइड किया, पॉइंट नाइन का एफिशिएंसी मैंने नाइन्टी परसेंट ली ना, नाइन्टी परसेंट का क्या मतलब हुआ, नाइन्टी डिवाइड बाय हंड्रेड कितना आएगा, पॉइंट नाइन, तभी यहाँ पे पॉइंट नाइन लिखा गया है, तो ये आ गया आपका 670 वी ए, यानी कि यहाँ पे 603 वी ए की हमारा जो लोड है घर का आ रहा है वी ए में, वॉट में आ रहा है 480 वॉट, वी ए में आ रहा है 603 वी ए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो इन्वर्टर हम लेंगे वो लेंगे 670 वी ए का। क्यों लेंगे, क्योंकि इसकी एफिशिएंसी है नब्बे परसेंट, नब्बे परसेंट भी हो सकती है, अस्सी परसेंट की भी होती है, सत्तर परसेंट की होंगी। आपने हाईएस्ट वाला लेना है जिसकी एफिशिएंसी ज़्यादा हो, लॉसेज जिसमें कम हो, वही लेना है, या इससे ज़्यादा भी है जिसकी एफिशिएंसी उसको लेना है। तो इसका मतलब ये कि अगर आप उसके इनपुट में 670 वी ए वो ले रहा है तो आउटपुट में वो तीन छः सौ तीन वी ए दे रहा है, बाकी जो आपका वो लॉसेज में जा रहा है, ठीक है। तो ये आपका इस तरह से आपने इन्वर्टर को सिलेक्ट करना है। इन्वर्टर का सिलेक्शन का आपको प्रोसीजर समझ आ गया कि इन्वर्टर कितने वी ए का लेना है, कैसे कैलकुलेट करना है, वो आपको समझ आ गया होगा। बाकी बात करते हैं अब बात करते हैं बैटरी की सिलेक्शन के लिए। बैटरी की सिलेक्शन करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि जो बैटरी है हमने बहुत ज़्यादा रेटिंग की भी नहीं लेनी है, कम रेटिंग की भी नहीं लेनी है। ख़ास तौर पे हम ये सोचते हैं कि हमने ज़्यादा रेटिंग की मतलब ज़्यादा वी ए रेटिंग की बैटरी ले लेंगे तो फिर अच्छा रहेगा, ज़्यादा बैकअप मिलेगा। लेकिन हमें ये बैटरी को परचेज करने से पहले हमें ये ध्यान देना होगा कि आपका जो घर जहाँ पे है, जिस एरिया में है, वहाँ पे सप्लाई जो जाती है अक्सर कितने घंटे के लिए जाती है। सपोज आपके जो मतलब एरिया में जो सप्लाई जाती है वो तीन या चार घंटे के लिए जाती है, तो उसी बैकअप की बैटरी लीजिए। अगर आप ज़्यादा बैकअप की लेंगे, तीन चार घंटे के लिए आपकी इलेक्ट्रिसिटी जाती है, अपने बैकअप मतलब सात आठ घंटे का बैकअप ले लिया तो क्या होगा, वो बैटरी आपकी प्रॉपरली डिस्चार्ज नहीं हो पाएगी, ठीक है, क्योंकि आपकी सप्लाई जाएगी नहीं इतनी, तो जो बैटरी वो डिस्चार्ज नहीं होगी उस हिसाब से। जब आपकी बैटरी प्रॉपरली डिस्चार्ज नहीं होगी तो उसकी लाइफ भी कम होती जाएगी, क्योंकि बैटरी की लाइफ को अगर आपने मेंटेन रखना तो वो प्रॉपर डिस्चार्ज भी होनी चाहिए, और साथ में अगर आप उसको चार्ज करें तो प्रॉपर डिस्चार्ज भी होनी चाहिए। तो इसलिए आपने प्रॉपर रेटिंग की बैटरी लेनी है। तो उस प्रॉपर रेटिंग की बैटरी को सिलेक्ट करने के लिए आपके पास फार्मूला है बैटरी का ए एच कैलकुलेट करने के लिए। लोड आपने वॉट में लेना है इंटू बैकअप, आवर में बैकअप कितना है डिवाइड बाय बैटरी की वोल्टेज कितनी है। तो लोड वॉट में कितना आ रहा था आपका, यहाँ पे हमने निकाला था चार सौ बयासी वॉट, जो आपका 25% सेफ्टी फैक्टर के साथ इंक्लूड है, ठीक है। सेफ्टी फैक्टर भी हमने 25% यहाँ पे लिया था यहाँ पे ना, तो 25% सेफ्टी फैक्टर भी आपने लिया था, तो ये हो गया चार सौ बयासी इंटू हमने मान लो सपोज मैंने यहाँ पे लिया है थ्री आवर्स का बैकअप लिया है, तीन घंटे का बैकअप लिया है, तो डिवाइड बाय और जो मोस्टली जो बैटरी की वोल्टेज यूज़ होती है घरों में वो बारह वोल्ट की बैटरी यूज़ होती है, तो ट्वेल्व वोल्ट की बैटरी हमने यूज़ की है। मान लो उसकी वोल्टेज ट्वेल्व वोल्ट है, तो अगर ट्वेल्व वोल्ट की बैटरी है तो उसकी ए एच की रेटिंग क्या होनी चाहिए, दोनों रेटिंग होती है ना, एक वोल्टेज में और ए एच, कितने ए एच का है बैटरी। सॉरी यहाँ पे मैंने वी ए लिख दिया है, यहाँ पे ए एच आएगा। तो यहाँ पे आपकी कैलकुलेशन के हिसाब से 120.5 या 121 ए एच की बैटरी कैलकुलेशन के हिसाब से आ रही है। तो इस रेटिंग की ज़रूरी नहीं है आपको बैटरी मिलेगी, तो आपने इसके आसपास लेनी है, इसके आसपास ज़्यादा भी ऊपर नहीं जाना है। तो जिस जिस लेवल की आपको मिल रही है 120 की मिल रही है तो 120 के लिए लेनी है, तो फाइव तो नीचे नहीं जाना, थोड़ा ऊपर जा सकते हैं आप, ज़्यादा ऊपर भी नहीं जाना है, थोड़ा पाँच दस ए एच का फ़र्क आ सकता है, ऊपर नीचे जा सकता है, क्योंकि आपको इसी ए एच की बैटरी ज़रूरी नहीं मिल मिलेगी। तो आपने जिस हिसाब से आपको मिलेगी, इसके आसपास जो भी मिलेगी उसको आपने परचेज करना है। उसी तरह से आपका इन्वर्टर का भी रहेगा, जो कैलकुलेशन के हिसाब से हमारा इन्वर्टर का वी आया वो छः सौ सत्तर आया यहाँ पे, छः सौ सत्तर वी ए, ज़रूरी नहीं है छः सौ सत्तर का आपको मिले इन्वर्टर, इसके आसपास जो भी होगा उसको लेना है। ज़्यादा वेरिएशन भी नहीं होनी चाहिए इस रेटिंग के हिसाब से जो आपने कैलकुलेट किया है, तो जो आपने रेटिंग का लिया होगा वो ज़्यादा डिफरेंस भी नहीं होना चाहिए, छोटा मतलब कम डिफरेंस हो। तो इस तरह से हम अपने घर के लिए जो इन्वर्टर लेंगे या बैटरी लेंगे उसकी जो वी ए है और बैटरी की ए एच है वो हम इस तरह से कैलकुलेट करेंगे। सो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को आपने क्या करना है आपको पता ही है, लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, टाटा दोस्तों।